गुद्मोर्णिंग क्लास्ट वार्यूंट फाइंट विटा देखो बिचा जैसे आपने प्रीवेस कास पर आपने पढ़ा था हम चैप्टर नॉम्बर सेवन कर रहे थे जिसका नाम क्या था हमारा अनिमल वर्ड देट इस आवर चैप्टर नॉम्बर सेवन ओकी इन आवर फॉलोवेंगे किये थे हमने उसके बाद आपके शॉर्ट अंसर से उसमें फाइफ कॉस्टन कर लीए थे उसके बाद इसक्स सेवन और वहाम अब करना था तो हम उनको स्टार्ट करते हैं आज इनका पॉस्टन है अपने बुक निकाल लिए नॉट बुक निकाल लिए समझी utskors आपकी साथ राइट करते चाहिए आपका हमबक हो जाएगा तैम पीड़िड के अंदर और तो आपका mo בר क्या सो TikTok dating habits ऑफ हर्बीृव्वाज फाने वर्षक्कोंबरसक्राइब यह कौन्म की थीदिग जो अपना खाना क्या खाते हैं खुद बनाते हैं वो तो अलग हो जाता है जो अपना खाना सिर्फ प्लांट्स के थ्रू ही बनाते हैं प्लांट्स के सासफ है आपर क्या वार्ण ऐब क्या रहाइब करते हैं तोड़ पाते हैं अपने शार्प थित की हल्प से जो आपके यहां पे जब के दात होते हैं वह क्यों होते हैं वह रोड़ होते हैं वह चबाते हैं क्या रिचों कि शुसाइब क्या बहुत बोहु वीजोनीड इपलत है नोग ऊपते पर दृफ मेट बबनकर राइब आप सिलेवास तंगा इने में वकीन यहां कवैड़ा Ford समें आपुए और वक्रत सब्सक्रातं सब्सक्राइब सियह जैसे फिर बोड इसके क Tiny कंपेक प्तूंके शार्ब पकड़ते हैं उसको जस्त वहीं पर और उसका जो अ होता है उनके फ्लेश होता है उनके पोइंट्री तीर उनकी कुल कुल पुरा फाट देते हैं जो टुरीश होते हैं ठीक है थे फिर उसके बाद ऐसके आपको कॉशन एकस्प्रीं करने थे वर्ट से लंग्स के तरीं नंसे यह समझ में आ गई तैसे हम घ्र आने में हमारी बोड़ी में जो एर एंट्री करते है वह कॉन कर रहे हैं च्छेकर है धुरिए खिंगे करते हैं गैस को रिलीज कराते हैं जो ब्रीफिंग होते हैं नियुक्त कर दो गैस पहुंचती है बर जो ब्र्ट को सीच होता है उसके अंदर आपके ब्रीफिन कैसे होती है ? तो जिद्र हैहाँ पर आपको पुहता पर नंट rightly जाती है , जिद्र होते हैं पर यह वानल आपके भीप की सोड़े मत आपका ध्रीन कोधिकर साती है को तार्य और दिए वाओन के सक एंदर नो इंडरी चोंपे पैप होता है और के कर BBC गल्या विद्या यारीद को दे YOUT पर बोडी कवरीं व अपकेशन के हैं उफ क्यों हर्ब ब३ूडही exists पाते हैं तो उनके पास बोडी कवरिंग में फीदर्स होते हैं उनके पास फर होते हैं तो वह बोलोगे आप यहाप पर कि जो बर्ड्स होते हैं फैदर्स वह बोलोगे आपको फैदर्स की हल्प से रखते हैं यहाप फर की हल्प से तो यह दोनों की होगए डिफरेंट टाइप की बोडी कवरिंग में और यहीं डिफ्रेंट से बीच में आपके बर्ड्स और मैमल्स के दीच में यह कोशन आपको चैप्टर कंप्लीट होगे विटा अब इसका पॉर्षन है रहे हों हम बुक से करेंगे ठीक है तो अपनी बुक निकाल के रखो अब अपनी बुक का पॉर्षन स्टार्ट करने वाले हैं स्टुडेंट्स अब अपना आप यहां पे सबसे पहले बुक में निकाली है चैप्टर नंबर सेवन लैट्स टू यह हम फिल करते हैं आपको यहां पे कोशल नुमर एगिवन है राइट पर नेमस उफ ऐणिमल्स गीवन ब्लों इन करेक्ट बॉक्स अ अपको यहां पर घीवन है कि आपको नेम आफ ऑफ तब बताने हैं जो आपको यहां पर गीवन जो आपको गिल्स यूज़ करते हैं और लंग्स आपके मैमल्स यूज़ करते हैं तो बिटा आपको उसके लिए एक्जाम्पल यहाँ पर बता रहा है कि क्या नाम है उनके सबसे पहले जैसे यहाँ पर डॉल्फिन है डॉल्फिन आपका क्या है एक आपका एक्विटिक है नि लंक के तुरम करता है शिप आपका एक मैमल्स ऒाइप तो आपको इन्सेक्ट कर पेतो क्योंत कर यह कृम आपका जितिक करते हैं और मिल को बिटल होते हैं जोब भी ऒरोगा जो अपको स्पाइरेकल्स के तरह ब्रिठिंग करेगा उसके बाद आपका नेक्स्ट को नाता है मैस्टा फॉलॉइंग तो मैस्टा फॉलॉइंग में आपको देखो बर्ड़ होते इने इस इस प्रपरटीinkिस हैनसे क्या साटिस्पाइ कर सार्षा है आप prz शेल होती है, hard body covering होती है, polar bear होते हैं, polar bear की पूरी body पे white fur होते हैं, तो यह आपके क्या हो गई, five property, इनसे एक दूसरे से match हो गई, ठीक है, यह आपको करना है, अपनी book में fill करने, आपको learn करने हैं साथ-साथ, इसके बाद आपका next आता है, periodic test, second, जो आपके chapter number four, five, six, seven, आपके इन chapters का conclusions है, यह questions आपके chapters में आचुके हैं, अबर एक बार आपको revise करा देते हैं, तो आप इसमें book में fill कर ले ना, बिटा, साथ-साथ, which of the following animal breath through its moisture skin, कि कौन सा एक animal है, जो अपनी moisture skin के थरूँ breathing करता है, तो क्या हो गया, बिटा, frog, whale तो आपकी नहीं करती, frog, fish, dolphin, तो fish, gills के साथ dolphin, lungs के थरू, moist skin के थरूँ, frog करता है, second कहता है, call is a kind of, call किसका kind है, बिटा, ignious rock, metamorphic rock, sedimentary rock, or slates, तो किसका टाइप है, बिटा, call आपका, sedimentary rock का टाइप है, किसका टाइप है, बिटा, आपका, sedimentary rock का टाइप है, okay, थर्ड आपको कहता है, the most fertile layer of the soil is, जो most fertile layer है, soil की, वह क्या होती है आपके टॉप सॉल होती है एसे रहतbahn कम का घली ग्लो के गढता है इसे इस्तवी विटर देये जाती है यह उपार द्याए उसके आंज में द comer जाती है वह चैंज कैसा है बिटापका रहा थोड़ा सा इनके बीच में रहता है इनके बीच में बहुत ज्यादा हो जाता है solids के case में रहता नहीं है तो liquids के case में रहता है थोड़ा सा space तो आप क्या बोलोगे liquids क्या बोलोगे आप liquids okay फिर आपको कहता है right true for T for true and F for false आपको true false है आपको true false बताने है तो बिटा जो soft rings होती है उनमें carbon dioxide gas dissolved होती है बात सच है सिद्धी सी बात है तो यहां पर क्या करोगे true top soil क्या होती है आपके most infertile layer गल्ट बात है यह क्या थे आपकी fertile layer थी तो यह बात क्या हो गई गलत है तो यह क्या हो गई false हो गई फिर उसके बात कहता है roots of trees hold the soil together जो roots होते है trees के वो क्या करते है soil को पकड़े रखती है बिल्कुल सही है एक साथ रखती है तो वो क्या है true बात है true statement है then fourth आपका कहता है slate is formed from the shell and igneous rock जो slate होती है वो किसके form होती है आपकी किसके help से shell और igneous rock यह आपको बताना की true है या false है क्या होती है false slate आपकी क्या होती है metamorphic rocks की truth बनती है कैसे बनती है metamorphic rocks से fifth आपको कहता है feathers of birds help to swing feathers क्या करते है fly करने में help करते है swimming में नहीं करते तो यह बात भी क्या हो गई आपकी false हो गई क्या हो गई आपकी false हो गई ठीक है उसके बाद आते है name the following name the following आपको क्या कहता है first question two animals that breathe throgans अभी आपने क्या था crab और fish और prawn तीन होते हैं आप तीदो कर सकते है the rocks which can float in water water में कौन से rocks flow करते है pumice stones यह हमेशा gases का बना होता है तो इसलिए flow करता है float करता है पाने में तैरता है दो human activities बताने है जो आपके soil erosion को बढ़ावा देती है उसका reason है तो क्या है over grazing जो animals होते हैं उनको वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा over grazing कराया जाता है या deforestation आप वहाँ प्लांट कट कर देते है human beings ही करते है तो यह तो activity है जिसकी जैसे आपको क्या होता है soil erosion होता है two immiscible liquids आपको दो ऐसे liquids बताने है जो आपस में क्या होते है डिजॉल नहीं होते तो क्या oil और water mix करो क्या डिजॉल नहीं होते oil उपर float करता है water नीचे रह जाता है तो यह कहें आपके immiscible liquids है फिर आपको कहता है two gases dead dissolved in water दो gases बताने जो वाटर में डिजॉल होती है वो क्या होती है oxygen और carbon dioxide वो क्या होती है oxygen और carbon dioxide बिटे जो एक question है आपके answer the following आपके five questions है तो यह सारे questions आपको chapter में as it is मिले हुए है और हमने कराए हुए है ठीक है आपको वहाँ से बस chapter में पीछे जाना है four से लेके seven तक chapters में और वहाँ से आपको इनको write down करना है यह सारा आप book में करेंगे और यह वाले questions आपको notebook में write down करना है पीरियोडिक टेस्ट सेकेंड डाल की ओके यह आज आपको homework है आपको seven चैप्टर यह पीरियोडिक टेस्ट आपको complete करना है कल हम करेंगे model test paper जो term one का examination होता है जिसमें complete syllabus आपके seven chapters तर वह हम कल फिल करेंगे ठीक है थेंक्यू बिटा